है तो पूरा वीडियो पूरा वॉच कर लीजिएगा। और साथ ही साथ जितना क्वेश्चन इस वीडियो में आपको बताऊंगा ये सभी के सभी फिजिक्स का वैसा क्वेश्चन है जो कि आपके परीक्षा 2024 में जो है सीधे छपने वाला प्रश्न है। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन 96 रहेगा, पूर्णांक आपका 70 मार्क्स हो गया और समय जो दिया जाएगा आपका 3 घंटा 15 मिनट का जो समय दिया जाएगा। आपकी परीक्षा में दो सेक्शन रहेगा, एक आपका सेक्शन ए रहेगा, दूसरा आपका सेक्शन बी जो है रहने वाला है। सेक्शन ए आपका ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन रहेगा जो कि आपको हम पढ़ा रहा हूं, और सेक्शन बी यानी सब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आपको परीक्षा से पहले हम करवा देंगे, आपको घबराने की जरूरत बिल्कुल भी नहीं है। चलिए अब पहला प्रश्न देखिए, आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। प्रश्न पूछा जाए क्या, प्रत्यावर्ती धारा परिपथ में जो है अनुनाद की अवस्था में धारा और विद्युत वाहक बल के बीच जो है कलांतर होता है। धारा और विद्युत वाहक बल के बीच जो कलांतर जो होता है वह पूछा जाए क्या होता है, वह आपका शून्य होता है। तो धारा और विद्युत वाहक बल के बीच कलांतर क्या होगा, बोलो सर जीरो होता है। ऑप्शन नंबर क्या होगा, डी इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, दूसरा नंबर क्वेश्चन देखिए, अब आंसर दीजिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। प्रश्न पूछा जा रहा है क्या, ऊंचाई ट्रांसफार्मर से जो है प्राप्त होता है। अब देखो ऊंचाई ट्रांसफार्मर से क्या प्राप्त होता है बताओ जरा। इससे प्राप्त होता है उच्च विभव और निम्न धारा प्राप्त होता है। क्या प्राप्त होता है बोलो सर, उच्च विभव और निम्न धारा किससे प्राप्त होता है, ऊंचाई ट्रांसफार्मर से प्राप्त होता है। अच्छी तरह से याद रखना। अगला प्रश्न देख लेते हैं, तीसरा नंबर क्वेश्चन देखिए, अब आंसर दीजिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। प्रतिघात की बात और इसका मात्रा क्या होता है, जल्दी जल्दी आंसर लगाओ। चलिए प्रतिघात का मात्रा क्या होता है, आपके पास चार ऑप्शन है पर दिया जा रहा है। वेरी नाइस, जितने स्टूडेंट इसका ओम चूज किए उन सभी स्टूडेंट का बिल्कुल ही करेक्ट आंसर आ रहा है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न देखिए, ताप जो है तप्त तार एमीटर जो है मापता है प्रत्यावर्ती धारा क्या, जो तप्त तार जो एमीटर जो है यह पूछा जा रहा है मापता है किसका, प्रत्यावर्ती धारा का क्या मापता है बताओ जरा। तो यह मापता है बुल सॉरी मूल्य जो है मूल औसत वर्ग मान मापता है। क्या मापता है, मूल औसत वर्ग मान। बहुत सारे आपको एग्जाम में देखो औसत मान दे देगा, लेकिन आपको यहां पर कंफ्यूज नहीं होना है, ध्यान दीजिएगा। अगर पूछा जाए तप्त तार एमीटर जो है मापता है प्रतिवर्ती धारा का, तो याद रखना मूल जो है औसत वर्ग मान मापता है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा। एकदम बढ़िया से याद कर लीजिए, एग्जाम में कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। यहां पर देखिए पांच नंबर प्रश्न पूछा जाए क्या, प्रेरण कुंडली का जो है, प्रेरण कुंडली जो है एक यंत्र है जिसके द्वारा पूछा जाए उत्पन्न होती है। अब बताओ जरा जिसके द्वारा क्या उत्पन्न होती है, बताइए जरा। ऑप्शन ए देखिए उच्च धारा उत्पन्न होती है, या आपका उच्च वोल्टता होगा, या अल्प धारा होगा, या अल्प वोल्टता होगा। देखिए बात हो रही है यहां पर क्या, प्रेरण कुंडली की बात हो रही है। प्रेरण कुंडली एक आपका यंत्र है जिसके द्वारा पूछा जरा उत्पन्न होती है, जिसके द्वारा क्या उत्पन्न होती है बताओ जरा, जिसके द्वारा जो है हाई वोल्टेज यानी उच्च वोल्टता जो है उत्पन्न होती है। ऑप्शन नंबर बी इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न प्रश्न पूछा जाए क्या, प्रेरण कुंडली का व्यवहार किया जाता है, बताओ जरा जल्दी से इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। प्रेरण कुंडली जो है इसका व्यवहार किया जाता है, इसका व्यवहार कहां पर किया, किया जाता है, तो विसर्जन जो है नलिकाओं को जो है नलिकाओं को क्या किया जाता है, चलाने के लिए। याद रखना ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। क्या होगा, विसर्जन जो है, सॉरी नलिका नहीं, नलियों को चलाने के लिए, ठीक है, ऑप्शन डी इसका करेक्ट होगा। और बहुत बार यह एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा रहा है, लगातार पूछा जा रहा है, इसलिए सभी स्टूडेंट को एकदम बढ़िया से अच्छी तरह से जो है यह एकदम याद रखना है ताकि परीक्षा में कोई भी क्वेश्चन ना छूटे, ठीक है ना। चलिए जी अगला प्रश्न देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर प्रस्थान कर लेते हैं। चलिए जी सबका आंसर आना चाहिए, सभी बच्चे आंसर लगाते जाइए। Very good, option number D इसका सही उत्तर होगा, विसर्जन जो है नलियों को चलाने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, देखिए क्वेश्चन नंबर क्या है, सेवन नंबर प्रश्न क्या है, एक वस्तु को अगर 15 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले किसी अवतल दर्पण से जो है 10 सेंटीमीटर की दूरी पर जो है रखा गया तो दर्पण द्वारा जो है एक वस्तु का क्या होगा, यानी कैसा प्रतिबिंब बनेगा, यह प्रश्न पूछा जा रहा है। आपके पास चार ऑप्शन यहाँ पर दिया जा रहा है। तो वस्तु द्वारा जो प्रतिबिंब बनेगा ये तो पता है कि आपको वास्तविक तो बनेगा ही, यानी आवर्तित वास्तविक और वस्तु के जो सापेक्ष जो होगा ये आपका उल्टा प्रतिबिंब बनेगा। क्यों? क्योंकि जो अवतल जो दर्पण है इसको 15 सेंटीमीटर त्रिज्या है और अवतल दर्पण से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर रख रहे हैं, इसलिए तो आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। आवर्धित वास्तविक और वस्तु के सापेक्ष क्या बनेगा, उल्टा प्रतिबिंब बनेगा। याद रखना ए इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर एट। अब इसका आंसर दीजिए, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। प्रश्न देखिए बात हो रही क्या, प्रकाश की एक किरण जो है किसी पारदर्शी पदार्थ के स्लैब पर जो है आपतन कोण अगर 60 डिग्री पर जो है आपतित होती है, अगर आ, अगर जो है पूछा जा रहा है क्या अपवर्तित किरण और परावर्तित किरण एक दूसरे को जो अगर 90 डिग्री पर आ, है तो पूछा जाए निम्नलिखित में से कौन सा कथन आपका सही होगा। चलिए आंसर दीजिए, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। अगर आप लोग एक भी क्लास अगर मिस कीजिएगा तो फिर एग्जाम में दिक्कत हो जाएगा, क्लास मिस नहीं करना है, है ना। जो जो बच्चे बाद में देखिएगा डेली क्लास कीजिए और एक एक प्रश्न को याद कर लीजिए, हम आपको गारंटी देते हैं कोई भी क्वेश्चन नहीं छूटेगा। तो प्रश्न देखिए किस लेवल का आपके एग्जाम में पूछा जाएगा। प्रकाश की क्या एक किरण है, किसी जो पारदर्शी पदार्थ के जो है स्लैब पर जो है आपतन कोण, आपतन कोण कितना है 60 डिग्री है, पर आपतित होती है, और अगर अपवर्तित किरण जो है परावर्तित किरण एक दूसरे से जो है 90 डिग्री पर, एक दूसरे के क्या है 90 डिग्री पर है, तो निम्नलिखित में से पूछा जाए कौन सा कथन आपका सही होगा। तो आपका जो स्लैब के जो पदार्थ का अपवर्तनांक क्या निकलेगा, रूट फाइव है, तभी आपका यह कथन सही है। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन। नाइन नंबर प्रश्न का आंसर दीजिए, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा। मृग मरीचिका जो है इसका कारण क्या है, मृग मरीचिका जो है इसका कारण पूछा जाए क्या होता है, यह आपका होता है अपवर्तन और पुनरांतिक परावर्तन होता है। याद रखना ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न है समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या क्या होती है, जल्दी जल्दी आंसर दो, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। प्रश्न आपके स्क्रीन पे आ चुका है, जल्दी जल्दी आंसर दीजिए। समतल दर्पण की बात हो रही है और समतल दर्पण जो है इसकी वक्रता त्रिज्या पूछा जा रहा है क्या होती है, तो समतल दर्पण की वक्रता त्रिज्या जो है अनंत होती है। तो ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब है, अनंत होती है। अगले क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, ग्यारहवें प्रश्न का आंसर दीजिए, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा।
प्रश्न देखिए, कल भी हमने क्वेश्चन बताया था, तालाब की तली जो है कुछ ऊपर उठी हुई प्रतीत होती है, इसका कारण क्या है? इसका कारण क्या है? प्रकाश का अपवर्तन के ही कारण क्या होता है? प्रकाश का अपवर्तन। जो जो बच्चे डेली क्लास करते हैं उनको तो ये प्रश्न का पता होगा जवाब, है ना। प्रकाश के अपवर्तन के ही कारण क्या होता है? तालाब की तली जो है कुछ ऊपर उठी हुई प्रतीत होती है। ऑप्शन सी इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्वेश्चन में बारह। बारहवें प्रश्न का आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा? चुंबकीय फ्लक्स यानी मैग्नेटिक फ्लक्स जो है इसका एसआई मात्रक क्या होगा? मैग्नेटिक फ्लक्स का एसआई मात्रक जो होता है आपका वेबर होता है। क्या होता है? वेबर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बीस का सही जवाब है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, संलग्न चित्र जो है इसमें पूछा जाए तुल्य प्रतिरोध क्या होगा? तो देखो यहां पर तुल्य प्रतिरोध क्या है? पांच ओम है, यहां से यहां तक यानी संलग्न चित्र ये पूरे का आपका क्या कहा जा रहा है, संलग्न चित्र में तुल्य प्रतिरोध ज्ञात करना। कैसे ज्ञात करना है? यहां पर पांच और चार ओम और दस और आठ, अठारह ओम, या ऊपर नौ ओम, यानी आर वन आपका जो हो गया, आर वन कितना है? आर वन नौ ओम है और are to कितना है? Are to आपके दस और आठ कितना हो गया? अठारह ओम है। तो आपको पता है कि आर वन इंटू क्या होता है? Are to होता है, यानी नौ गुना अठारह और नौ प्लस अठारह। आप इसको काट छांटोगे जो आएगा वो आपका उत्तर निकल जाएगा। अब देखो अठारह नौ कितना हो गया, बोलो सर अठारह दो बीस और सात सत्ताईस हो गया, तो यहाँ पर सत्ताईस हो गया, नौ तिया सत्ताईस, तीन छक अठारह, यानी इसका जो सही जवाब निकल के आएगा छह ओम। छह ओम कहां पर दिख रहा है? बोलो सर जो ऑप्शन ए में दिख रहा है, जो कि बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर चौदह। चौदह नंबर प्रश्न का आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा? डायनेमो के कार्य का सिद्धांत आधारित है। डायनेमो के कार्य का जो सिद्धांत जो है आधारित होता है विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर आधारित होता है। याद रखना ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन का बिल्कुल सही जवाब होगा विद्युत चुंबकीय प्रेरण पर। अगले प्रश्न की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए पंद्रह प्रश्न है, आबंधन जो है, आबंधन का वह प्रकार जो विद्युत के जो है अच्छे चालकों में होता है। आबंधन का वह प्रकार जो विद्युत के अच्छे चालकों में क्या होता है बताओ जरा। विद्युत के अच्छे चालकों में जो है धात्विक होता है, यानी ऑप्शन नंबर डी इसका सही उत्तर होगा धात्विक। अगले क्वेश्चन की बात करें, किसी माध्यम में जो है संचरण के समय जो है सिग्नल की जो है सामर्थ्य की हानि है, सामर्थ्य जो है इसकी हानि पूछा जा रहा है क्या होगा, तो सामर्थ्य की हानि को कहते हैं छिनन कहते हैं, छिनन यानी ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगले प्रश्न की बात करें, सत्रहवें प्रश्न पूछा जा रहा है क्या विद्युत परिपथ का प्रयोग जो है किसके जो है किसी सिग्नल, किसी सिग्नल की जो है बढ़ती हुई जो है सामर्थ्य की विधि को कहते हैं, तो बढ़ती हुई जो सामर्थ्य की विधि को कहते हैं वो आपका प्रवर्धन को कहते हैं। याद रखना ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही उत्तर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर अठारह पूछा जा रहा है क्या एक ग्राम पदार्थ की जो है समतुल्य ऊर्जा होती है, एक ग्राम पदार्थ का जो समतुल्य ऊर्जा होती है ये होता है nine into ten to power thirteen जो है जूल होती है। ऑप्शन नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही उत्तर है, नौ गुना दस पावर तेरह जूल होती है एक ग्राम पदार्थ के समतुल्य ऊर्जा। याद रखना ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, उन्नीसवें प्रश्न का आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा? आबंधन का वह प्रकार जो विद्युत के अच्छे चालकों में होता है। विद्युत के अच्छे चालकों में क्या होता है? तो विद्युत के अच्छे चालकों में जो धात्विक होता है, ऑप्शन नंबर डी इसका करेक्ट आंसर है। क्या होता है? धात्विक होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात कर लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का आंसर दीजिए, इसका करेक्ट आंसर क्या होगा? किसी माध्यम में संचरण के समय जो है सिग्नल की जो है सामर्थ्य की हानि है, सिग्नल की सामर्थ्य की हानि पूछा जा रहा है क्या होगा? तो बोलो से यह तो छिनन हो जाएगा। वेरी नाइस, डी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, इक्कीस नंबर प्रश्न का आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा? विद्युत परिपथ जो है इसका प्रयोग जो है किसके जो है, सॉरी विद्युत परिपथ का प्रयोग जो है करके किसी सिग्नल की बढ़ती हुई सामर्थ्य की विधि को क्या कहते हैं? किसी जो है सिग्नल की बढ़ती हुई जो सामर्थ्य की विधि जो है इसको पूछा जा रहा है क्या कहते हैं? तो इसको कहते हैं प्रवर्धन कहते हैं। याद रखना ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब होगा। अगला प्रश्न देखिए, बाईस नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, जितने समय में किसी रेडियो एक्टिव पदार्थ की राशि जो है अपने प्रारंभिक परिणाम से जो है आदि हो जाती है उसे क्या कहते हैं? अपने प्रारंभिक परिणाम से जो आदि हो जाती है उसको कहते हैं अर्ध आयु, हाफ एज हो जाएगा। ऑप्शन बीस का सही जवाब होगा, अर्ध आयु कहते हैं, ठीक है ना। चलिए जी, सभी बच्चे का जो आंसर आ रहा है एकदम जबरदस्त आ रहा है, बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री देखिए, अब आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा? निम्नलिखित में किसका अपवर्तनांक जो है सबसे अधिक होता है? अब देखिए, अपवर्तनांक पूछा जाए सबसे अधिक किसका होता है, हम बहुत बार क्लास में आपको पढ़ा चुका हूं। जो डायमंड जो होता है, डायमंड का अपवर्तनांक क्या होता है, या हीरा का अपवर्तनांक क्या होता है, सबसे अधिक होता है। ऑप्शन नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा, हीरा। अगले प्रश्न की बात कर लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, चौबीस नंबर प्रश्न है, सूर्य यानी सन की बात हो रही है, सूर्य के प्रकाश का स्पेक्ट्रम क्या होता है? सतत होता है या रैखिक जो है स्पेक्ट्रम होता है, या काली जो है रेखा का स्पेक्ट्रम होगा, या काली पट्टी का जो है स्पेक्ट्रम होगा। जल्दी से जल्दी आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा? तो सूर्य के जो प्रकाश का जो स्पेक्ट्रम होता है यह आपका काली रेखा का स्पेक्ट्रम होता है, याद रखना ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, चौबीस नंबर प्रश्न देखिए, इसका आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा? आयाम जो अधिमिश्रण में जो है अधिमिश्रित सूचकांक होता है, अधिमिश्रित जो सूचकांक होता है यह आपका क्या होता है? तो आपका जीरो से एक के बीच होता है। किसके किसके बीच में होगा? तो बोलो उसे जीरो और एक के बीच में होगा। बिल्कुल करेक्ट आंसर दे रहे हो, ऑप्शन नंबर बीस का राइट आंसर होगा। तो आयाम जो अधिमिश्रण में क्या होता है, तो अधिमिश्रित जो सूचकांक होता है वो आपका जीरो और एक के बीच, यानी बीस का सही जवाब होगा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, छब्बीस नंबर प्रश्न का आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या हुआ? चुंबकीय द्विध्रुव आघूर्ण जो है एक सदिश राशि है जो निर्दिष्ट होती है, जो पूछा जाए निर्दिष्ट होती है कहां से कहां, तो दक्षिण से उत्तरी उत्तर ध्रुव की ओर आपका निर्दिष्ट होती है, याद रखना ऑप्शन ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न देखिए पूछा जा रहा है क्या, सत्ताईस नंबर प्रश्न है, एक संयुक्त सूक्ष्मदर्शी के जो है अभिदृश्य जो लेंस जो, जो है बना प्रतिबिंब क्या होगा? अभिदृश्य लेंस से जो बना प्रतिबिंब पूछा जा रहा है क्या होगा? यह आपका वास्तविक हुआ बड़ा होगा, याद रखना ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा, वास्तविक हुआ बड़ा। अगला प्रश्न देख लेते हैं, अट्ठाईसवें प्रश्न का आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा? एक उत्तल लेंस को जो ऐसे दर में डुबा डुबाया जाता है जिसका अपवर्तनांक जो है लेंस के पदार्थ के अपवर्तनांक के बराबर हो तो लेंस की फोकस दूरी क्या होगी? तो जो लेंस की जो फोकस दूरी जो होगी ये आपका अनंत होगी। याद रखना बीस का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन। 29 में प्रश्न क्या है, प्रकाश विद्युत जो है, प्रकाश विद्युत उत्सर्जन की घटना को जो है अठारह में पूछा जाए किसके द्वारा खोजा गया है। अठारह में किसके द्वारा खोजा गया था? तो याद रखना हेनरिच, हेनरिच जो है हे के द्वारा खोजा गया था, यानी ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न है, प्रकाश किसके कारण जो है सीधी रेखा के अनुरूप जो है गमन करता है? प्रकाश जो किसके कारण सीधी रेखा के अनुरूप गमन करती है? तो बोलो ये आपका जो है तरंग प्रवृत्ति के कारण, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए थर्टी वन प्रश्न का आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा? एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट का मान होता है, एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है मेरे शेर और शेन्यू। अब आंसर दीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा? एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट का जो मान होता है यह होता है one point six into ten to power minus जो है उन्नीस जूल होता है, जो कि ऑप्शन नंबर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही जवाब है। एक इलेक्ट्रॉन वोल्ट का मान कितना होता है? One point six into ten to power minus उन्नीस जूल होती है। एग्जाम में छपने वाला प्रश्न है, ध्यान दीजिएगा सभी स्टूडेंट। कितना होगा? 1.6 point six into ten to power minus उन्नीस जूल। अगला प्रश्न देखिए क्वेश्चन नंबर 32, 32 में प्रश्न पूछा जा रहा है क्या किसी वस्तु पर जो है, किसी वस्तु पर जो है आवेश की जो न्यूनतम मात्रा जो है कम नहीं हो सकती है। आवेश की जो न्यूनतम मात्रा जो है किससे कम नहीं हो सकती, बताओ जरा। आपके पास चार ऑप्शन यहाँ पर दिया जा रहा है, तो याद रखना 1.6 point six into ten to power minus उन्नीस कुलाम से जो है कम नहीं हो सकती। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देखिए क्वेश्चन में तैंतीस का आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा? आवेश का बीमा होता है, जल्दी जल्दी आंसर लगाओ। आवेश का बीमा क्या होता है? आवेश का बीमा ए टी हो जाएगा, याद रखना ए इसका करेक्ट आंसर है। थर्टी टू थर्टी फोर नंबर प्रश्न है, एप्सिलॉन नोट मात्रक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपकी परीक्षा के लिए। अब आंसर दीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा? एप्सिलॉन नोट पूछा जाए मात्रक है, यह मात्रक होता है फैराडे प्रति मीटर का, है ना, यानी एफ एम इनवर्स हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतीस का आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा? एक दूरबीन के जो है अभिदर्शक की जो फोकस दूरी जो है सात सेंटीमीटर है, अगर इसको बीस गुना आवर्धित प्राप्त करने के लिए जो है नेत्रिका की जो है फोकस दूरी जो है होनी चाहिए, फोकस नेत्रिका की जो फोकस दूरी जो है होनी चाहिए, बताओ जरा क्या होनी चाहिए? इसकी नेत्रिका की फोकस दूरी आपका थ्री सेंटीमीटर होनी चाहिए, यानी ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं थर्टी सिक्स में प्रश्न पूछा जा रहा है क्या सरल सूक्ष्मदर्शी की जो आवर्धन क्षमता होती है, सरल सूक्ष्मदर्शी की जो आवर्धन क्षमता होती है यह होती है वन अपॉन क्या, वन प्लस क्या होगा, डी अपॉन एफ हो जाएगा। ऑप्शन कहां दिख रहा है? हाँ देखो ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। C is right answer for this question. और जितने स्टूडेंट ने दबा के एक बार आप लोग लाइक बटन दबा लीजिए। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं क्वेश्चन में सैंतीस है क्या, एक व्यक्ति जो है माइनस जो है 2.5 जो है डायोप्टर क्षमता का जो है चश्मा पहनता है, तो नेत्र दोष तथा जो है बिना चश्मे के व्यक्ति का जो है दूर बिंदु क्या होगा? आराम से आपको यहां पर दूर बिंदु निकाल लेना है। तो इसका क्या होगा, अगर माइनस टू पॉइंट फाइव डायोप्टर्स की बात हो दूर बिंदु कितना निकलेगा आपका 40 सेंटीमीटर होगा, यानी निकट दृष्टि आपका कितना हो जाएगा 40 सेंटीमीटर, यानी ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर होगा। अगला प्रश्न देखिए, बात हो रही क्या, यौगिक सूक्ष्मदर्शी की नली की लंबाई जो है बढ़ाई जाती है तब उसके आबद्धन, अगर नली की लंबाई बढ़ाई जाती है तब उसके आबद्धन क्षमता क्या होगी, तो आबद्धन क्षमता भी आपका क्या होगा, इंक्रीज करेगा, यानी आपका बढ़ती है। ओके, अगला प्रश्न की ओर प्रस्थान कर लेते हैं। क्वेश्चन उनचालीस पूछा जाए क्या, खगोलीय दूरदर्शी में जो है अंतिम प्रतिबिंब होता है, बताओ जरा अंतिम प्रतिबिंब कैसा होता है, वास्तविक व सीधा होगा, वास्तविक व उल्टा होगा, आभासी व सीधा होगा, या आभासी व उल्टा होगा। जल्दी जल्दी आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा, तो बोलो सही आभासी व उल्टा होगा। क्या होगा, आभासी और साथ ही साथ क्या होगा, उल्टा होगा। ऑप्शन नंबर डी इसका सही जवाब होगा। अगला प्रश्न देखिए चालीस नंबर प्रश्न क्या है, एक दीर्घ दृष्टि वाले व्यक्ति को जो है आवश्यकता होगी। एक दीर्घ दृष्टि व्यक्ति जो होता है ना, यानी जिसको दीर्घ दृष्टि दोष होल है, अब बताओ जो उसको क्या चीज की आवश्यकता होगी, उत्तल लेंस की आवश्यकता होगी, अवतल लेंस की आवश्यकता होगी, या बेलनाकार लेंस की होगी, या समतल अवतल लेंस की होगी। बताओ जरा इसका राइट आंसर क्या होगा। बोलो सही उत्तल लेंस की जो है उसको क्या होगी, आवश्यकता होगी। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब है, उत्तल लेंस की। ओके, चालीस का ए इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देखिए इकतालीस नंबर प्रश्न है, किसी जो है दूरबीन के जो है अभिदर्शक एवं नेत्रिका की जो है फोकस दूरियां जो है क्रमांश का 20 सेंटीमीटर तथा 2 सेंटीमीटर है, तो इस दूरबीन की जो है आबद्धन क्षमता क्या होगी, इस दूरबीन की जो आबद्धन क्षमता निकलेगी आपका 10 निकलेगी। ऑप्शन नंबर 20 का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्वेश्चन में देखिए बयालीस नंबर प्रश्न क्या है, सामान्य समय समायोजन में जो है खगोलीय दूरदर्शक की जो है नली की लंबाई, एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट प्रश्न है। चलिए आंसर दीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा। समान समायोजन में जो है खगोलीय जो दूरदर्शक जो होता है इसकी नली की लंबाई होगी, नली की जो लंबाई जो होगी याद रखना नली की लंबाई एफ ओ प्लस क्या होगी, एफ ई हो जाएगी। ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का बिल्कुल ही करेक्ट आंसर है। देखिए परीक्षा में किस लेवल के आपके परीक्षा में प्रश्न बनने वाले हैं। फोर्टी थ्री नंबर प्रश्न क्या है, वर्ण जो है विपथन का जो है दोष जो है नहीं पाया जाता है। वर्ण पूछा जाए विपथन का दोष किसमें नहीं पाया जाता है, बताओ जरा। तो यह आपका जो है परावर्तक दूरदर्शक में बिल्कुल भी नहीं पाया जाता है और बाकी सभी में आपका पाया जाता है। तो बोलो सही, यहां तो ये तो डी वाला ऑप्शन यहीं से गलत हो गया, तो बोलो ऑप्शन बीस का सही है। वेरी नाइस। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर चौवालीस। चौवालीस नंबर प्रश्न का आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा। एकदम संघर्ष में लगे रहिए, है ना, संघर्ष में एकदम लगे रहिए, क्योंकि आपको पता है ना, ना संघर्ष ना तकलीफ तो क्या मजा है जीने में। बड़े बड़े तूफान भी थम जाएंगे जब Education Galaxy के स्टूडेंट एग्जाम हॉल में उतरेंगे और क्वेश्चन का एकदम छक्का छुड़ाएंगे, है ना। चलिए आंसर लगाओ इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या होगा। बेलनाकार लेंस है, इसका व्यवहार किया जाता है आंख के उस दोष को दूर करने के लिए जिसे कहा जाता है, जिसे क्या कहा जाता है बताओ जरा, जिसे कहा जाता है।
एस्टिग्मेटिज्म हो जाएगा। क्या होगा? एस्टियो एस्टिग्मेटिज्म हो जाएगा। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर पैंतालीस। पैंतालीस नंबर देखिए एकदम बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है। प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, पतली झिल्ली जो है इसके रंगीन दिखने का कारण क्या है? इंपॉर्टेंट प्रश्न है। अब आंसर दीजिए इसका करेक्ट आंसर क्या होगा। बोलो सही, पतली झिल्ली का जो रंगीन जो है, है ना, किसकी बात हो रही है? पतली झिल्ली की बात हो रही है। पतली झिल्ली का रंगीन दिखने का कारण क्या है, रीजन पूछा जा रहा है। तो इसका जो व्यतिकरण ही जो इसका कारण है पतली झिल्ली को रंगीन दिखने का कारण, ऑप्शन नंबर बीस का करेक्ट आंसर है। क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। अगला प्रश्न देख लेते हैं फोर्टी सिक्स। 46 नंबर प्रश्न है, आसमान का रंग जो है नीला दिखने का कारण क्या है? आसमान का बात हो रही है ना, आसमान का रंग जो है नीला दिखने का कारण होता है प्रकीर्णन। याद रखना ऑप्शन इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न देखिए 47 नंबर प्रश्न है, यदि नीले रंग के प्रकाश के जो है फोटोन की ऊर्जा अगर E1 है और पीले रंग के जो प्रकाश की फोटोन की ऊर्जा E2 हो तो पूछा जा रहा है क्या होगा? तो याद रखना E1 जो है ग्रेटर देन E2 हो जाएगा। ऑप्शन नंबर क्या होगा? बीस का करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 48 का आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा? प्रश्न आपके स्क्रीन पे आ चुका है। प्रश्न पूछा जा रहा है क्या एन अपवर्तनांक वाले जो शीशे की पट्टी में जो है पथ की लंबाई अगर टी है तो समतुल्यांक जो है निर्वात में डैश पथ की लंबाई है। बताओ जो डैश पथ की लंबाई हो जाएगी, आपके पास चार ऑप्शन यहाँ पर दिया जा रहा है, तो इसकी N minus one into T हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका बिल्कुल ही करेक्ट आंसर हो जाएगा, है ना। तो देख लो ऑप्शन ए होगा या बी होगा या सी होगा। एक बार आपको एक मौका दे रहा हूं, अब जल्दी जल्दी आंसर लगाओ। 48 का सही उत्तर क्या होगा? और सभी स्टूडेंट जितने स्टूडेंट हैं इस वीडियो को सबसे पहले आप लोग लाइक जरूर कर लीजिए, क्योंकि डेली वही क्वेश्चन करवाता हूं, डेली सेम क्वेश्चन नहीं रहता, उस लेवल का क्वेश्चन करवाते हैं जो आपकी परीक्षा में सीधे पूछा जाएगा, है ना, इसलिए बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। चलिए बताओ जरा कौन से ऑप्शन एकदम बिल्कुल करेक्ट है, जल्दी जल्दी आंसर लगाओ। देखो एन अपवर्तनांक वाले जो है शीशे के शीशे पट्टी में पथ की लंबाई जो है टी है, तो समतुल्य निर्वात में जो है डैश पथ की लंबाई होगी। ऑप्शन क्या होगा बताओ? ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। यहां पर ऑप्शन ए के साथ नहीं जाना है। प्रश्न क्या है, ध्यान समझो। अगर प्रश्न देखो पूछा जा रहा है क्या एन अपवर्तनांक वाले शीशे की पट्टी है, अगर इसकी लंबाई सिर्फ आपको टी दिया जा रहा है, अगर लंबाई अगर सिर्फ टी होगा तो तुल्यांक निर्वात में पथ की लंबाई जो होगी, पथ की लंबाई आपका क्या होगा, एन टी हो जाएगा। तो एन टी तो ऑप्शन बी में दिख रहा है, तो बी इसका सही उत्तर होगा, एन टी होगा साइलेंट अभी, वेरी गुड, ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। अगला प्रश्न देख लेते हैं उनचास। उनचास में प्रश्न क्या है, जब प्रकाश की एक किरण जो है स्लैब में प्रवेश करती है तो इसकी तरंगदैर्ध्य क्या होती है? अब बताओ जरा इसकी तरंगदैर्ध्य क्या होगी। आपके पास चार ऑप्शन है पर दिया जा रहा है, जब इसकी तरंगदैर्ध्य घटता है, ऑप्शन ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पचास नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, बहुत ही गजब का क्वेश्चन है। प्रकाश की जो अनुप्रस्थ रंग जो है इसकी प्रकृति की पुष्टि करता है, प्रकाश की जो है अनुप्रस्थ रंग जो है इसकी प्राकृतिक पुष्टि कौन करता है? तो प्राकृतिक जो पुष्टि करता है वो आपका ध्रुवण करता है। कौन करता है? ध्रुवण करता है। ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही जवाब होगा ध्रुवण। अगले क्वेश्चन की बात करें 51 नंबर प्रश्न क्या है, इंद्रधनुष का निर्माण जो है जिस कारण से होता है वह क्या है? तो इंद्रधनुष का निर्माण होता है वर्ण विक्षेपण के कारण। वर्ण विक्षेपण के कारण ही इंद्रधनुष का निर्माण होता है। ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न देख लेते हैं 52 नंबर प्रश्न का आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा? वायुमंडल की अनुपस्थिति में जो है पृथ्वी से जो है आसमान का रंग जो है दिखाई देगा। वायुमंडल की अनुपस्थिति में पृथ्वी से जो है आसमान का रंग जो दिखाई देगा, दिखा, कैसा दिखाई देगा? काला दिखाई देगा। याद रखना ये इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न देखिए 53 नंबर प्रश्न है, एक प्रिज्म से जो है एक प्रिज्म के पदार्थ का जो है अपवर्तनांक अगर रूट टू है, उसका अपवर्तक जो है कोण अगर 60 डिग्री है तो न्यूनतम न्यूनतम विचलन कोण के लिए जो आपतन कोण होना चाहिए, न्यूनतम विचलन कोण के लिए आपतन कोण क्या होना चाहिए? तो ये आपका 45 डिग्री आपतन कोण होना चाहिए। याद रखना 20 का बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न देख लेते हैं 54 नंबर प्रश्न देखिए, अब आंसर दीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा। कांच जो है एन बराबर जो है 1.5 के जो है पतले प्रिज्म के जो है पतले प्रिज्म में जो है न्यूनतम विचलन कोण जो है अगर डेल्टा एम है तथा अपवर्तन कोण आर है, तो इसमें पूछा जा रहा है क्या, इसमें संबंध क्या होगा? इसमें पूछा जाए संबंध क्या होगा, तो इसमें जो संबंध होगा आपका डेल्टा एम इक्वल टू क्या होगा, आर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर 55। 55 में प्रश्न क्या है, कूलाम बल है, बताओ क्या है, केंद्रीय बल होगा, विद्युत बल होगा, दोनों होगा, या इनमें से कोई नहीं की बात हो रही। तो कूलाम बल जो आपका ये केंद्रीय बल भी होता है, विद्युत बल भी होता है। तो आंसर किसके साथ जाओगे, ऑप्शन नंबर सी इसका बिल्कुल ही राइट आंसर है। अगला प्रश्न देखिए, बात हो रही क्या, यदि समरूप जो है विद्युत क्षेत्र अगर एक्स अक्ष की दिशा में विद्यमान है तो समविभवी क्या होगा, तो समविभवी जो आपका वाई जेड तल की दिशा में होगा, यानी ऑप्शन नंबर सी इसका सही जवाब है। अगला प्रश्न देखिए संतावन प्रश्न क्या है, विद्युत आवेश का जो है क्वांटक जो है इसका यूएसयू में मात्रक क्या होगा। बहुत ही एकदम गजब का क्वेश्चन है। अब आंसर दीजिए इसका राइट आंसर क्या होगा। विद्युत आवेश का जो क्वांटक जो है ईएसयू में मात्रक क्या होता है बताओ जरा। इसका जो मात्रक होता है ये होता है four point seven eight into ten to power जो है माइनस टेन हो जाएगा, यानी ऑप्शन ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देखिए, स्थिर विद्युत क्षेत्र होता है, स्थिर विद्युत क्षेत्र पूछा जा रहा होता है क्या होता है, ये आपका संरक्षी होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न देख लेते हैं क्वेश्चन उनसठ का आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा। एक एकांकी चालक के लिए जो है निम्न में से कौन आपका अनुपात जो है अचल होता है, कौन सा अनुपात पूछा जा रहा अचल अचल होता है, तो कुल आवेश अपॉन विभव जो है आपका अचल होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न देखिए साठ नंबर प्रश्न है, एक कूलाम आवेश बराबर डैश ईएसयू होता है। एक कूलाम आवेश जो होता है ये आपका होता है three into ten to power nine जो ईएसयू होता है। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं सिक्सटी वन, इकसठ नंबर प्रश्न का आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा। प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, ध्यान से सभी स्टूडेंट बने रहिए।
अब इसका सही जवाब क्या होगा? बात हो रही क्या है, एक जो है विद्युतीय द्विध्रुव जो है दो विपरीत जो है आवेशों से जो है बना है, जिसके परिणाम जो है प्लस जो है 3.2 point two into ten to power minus उन्नीस कुलाम है एवं minus three point two into ten to power minus उन्नीस कुलाम है, तो उसके उनके बीच की दूरी अगर इतना दिया गया two point four into ten to power minus दस एम है, तो विद्युतीय जो है द्विध्रुव का जो आघूर्ण क्या होगा? विद्युतीय द्विध्रुव जो है इसका आघूर्ण पूछा जा रहा है क्या होगा? आपके पास चार ऑप्शन यहाँ पर दिया जा रहा है, इसका आघूर्ण होगा seven point six eight into ten to power जो है माइनस उनतीस होगा। अब हम आपको एक इसको तरीका दे देता हूं, इसको कैसे आप लोग जो है है ना आ, कैसे आप लोग जो इसको याद रख सकते हो। इसे इसका आप लोग सॉल्यूशन करोगे थोड़ा बड़ा निकलेगा, विद्युतीय द्विध्रुव आघूर्ण निकालोगे तो ये आपका ये होगा, लेकिन आप लोग बोलोगे सर एग्जाम में उतना तो बनाने का समय नहीं रहेगा, तो ऑप्शन कैसे चूज करना है। तो सबसे पहले देख लीजिए यहाँ पर देखो क्या है सेवन पॉइंट सिक्स एट, यहाँ पर क्या है सेवन पॉइंट सिक्स, यहाँ पर देखो सत्ताईस है, यहाँ से ये गलत हो गया, यहाँ पर क्या है seven point six eight into ten to power minus उनतीस, चलो इसको हम हटा देते क्योंकि दोनों ऑप्शन सेम ही हो गया था, है ना। चलिए अब देखो यहाँ पर क्या है सेवन पॉइंट एट सिक्स है इंटू क्या है into ten to power minus सत्ताईस है। तो अब बोलो इसमें कैसे ऑप्शन चूज करेंगे, तो आपके एग्जाम में इस तरह का ऑप्शन सेट करेगा कि आप लोग कंफ्यूज हो जाए। तो आपको कुछ ऐसा माइंड में, जैसे मान लीजिए अगर हम देखिए यहाँ पर माइनस उन्नीस है और यहाँ पर क्या है माइनस दस है, तो ये अगर जुटेगा तो कितना होगा, बोलोगे माइनस उनतीस। एकदम इस तरह माइंड में सेट कर लीजिए ताकि एग्जाम में सॉल्यूशन ना करना पड़े और जवाब सही दे पाओ, ठीक है ना, क्योंकि एग्जाम में ज्यादा समय आपके पास नहीं रहेगा। चलिए, एक आवेशित चालक है, एक आवेशित चालक की सतह के जो है किसी बिंदु पर जो है विद्युत क्षेत्र की तीव्रता क्या होगी, विद्युत क्षेत्र की जो तीव्रता जो होगी वह सतह के क्या होती है, लंबवत होती है, याद रखना। ऑप्शन नंबर बी इसका बिल्कुल ही राइट आंसर है। जितने बच्चे ऑप्शन नंबर बी के साथ जा रहे हो एकदम गजब का आंसर दे रहे हो। अगले प्रश्न की बात करें, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो तिरसठ नंबर प्रश्न क्या पूछा जा रहा है, आ, यदि किसी खोखले गोलीय चालक को जो है धन आवेशित किया जाए तो उसके भीतर का विभव क्या होगा, उसके भीतर जो है उसके भीतर का विभव पूछा जाए क्या होगा, तो याद रखना धनात्मक और क्या होगा, समरूप होगा। धनात्मक समरूप तो ऑप्शन बी में दिख रहा है, तो बोलो उसे बी होगा, बिल्कुल बी ही होगा, क्योंकि धनात्मक और क्या होता है समरूप होता है, ना कि आपका अपरूप होता है, ध्यान दीजिएगा, और समरूप नहीं होगा, याद रखना बी इसका क्या होगा बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न की बात करें क्वेश्चन नंबर चौसठ, चौसठ में प्रश्न देखिए, साबुन के एक बुलबुले को जो है जब आवेशित किया जाता है तो उसकी त्रिज्या क्या होती है, बताओ जरा। साबुन के एक बुलबुले को आवेशित किया जाता है तो उसकी त्रिज्या क्या होगी, बढ़ती है, इंक्रीज करती है। ऑप्शन इसका बिल्कुल सही जवाब है। अगला प्रश्न देखिए पैंसठ प्रश्न का आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या हुआ, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का ऐसा ही मात्रक क्या होता है, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का ऐसा ही मात्रक होता है आ, कुलाम, कुलाम इंटू मीटर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर ए इसका बिल्कुल करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं, कुलाम गुना मीटर याद है ना, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का ऐसा मात्रक। एग्जाम में एक नंबर यहां से बनेगा, सभी बच्चे एकदम ध्यान में रखना है, ठीक है ना। चलिए जी अगला प्रश्न देख लेते हैं, क्वेश्चन में देखिए छियासठ, छियासठ नंबर प्रश्न है, यदि गोले पर आवेश अगर दस माइक्रो कुलाम हो तो उसकी सतह पर जो विद्युतीय फ्लक्स क्या होगा, उसकी सतह पर विद्युतीय फ्लक्स आपका निकलेगा छत्तीस pi into ten to power four जो है न्यूटन मीटर स्क्वायर प्रति कूलाम। ऑप्शन नंबर ए इसका क्या होगा, बिल्कुल करेक्ट आंसर है। जितने बच्चे ऑप्शन ए के साथ जा रहे हो एकदम करेक्ट आंसर दे रहे हो। अगला प्रश्न देख लेते हैं सड़सठ। सड़सठ में प्रश्न क्या है, निम्नलिखित में किस राशि का मात्रक वोल्ट प्रति मीटर होता है? किसका मात्रक वोल्ट प्रति मीटर होगा? तो बोलो इसे विद्युतीय क्षेत्र का मात्रक होगा, जो कि बिल्कुल करेक्ट आंसर दे रहे हो। ऑप्शन नंबर डी इसका बिल्कुल सही जवाब है, है ना। पूछा जाए किस राशि के मात्रक वोल्ट प्रति मीटर, याद रखना विद्युतीय क्षेत्र का। ओके, अगला प्रश्न देखिए अड़सठ। अड़सठ नंबर प्रश्न का आंसर दीजिए, इसका राइट आंसर क्या होगा। प्रश्न क्या है, किसी भूयोजित जो चालक है, क्या है, किसी जो है भूयोजित चालक को जो है विद्युतोत्तरी जो है आवेशित चालक के निकट ले जाने की पर बाद वाले चालक की जो है विद्युत धारिता का मान क्या होगा। विद्युत धारिता जो है इसका मान पूछा जा रहा है क्या होगा, तो इसका मान आपका बढ़ता है, इंक्रीज करेगा। ऑप्शन बी इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए उनहत्तर नंबर प्रश्न क्या है, आर वन व are to त्रिज्याओं के जो है दो चालक जो है गोलों के जो है क्या है, गोलों के पृष्ठ पर, पृष्ठों पर जो है आवेशों के पृष्ठ घनत्व जो है बराबर है, तो पृष्ठों पर जो है विद्युत क्षेत्र की तीव्रताओं का क्या होगा, तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रताओं का क्या होगा, एक अनुपातिक होगा, यानी ऑप्शन डी इसका सही जवाब है। और आज की आखिरी प्रश्न है, इसके बाद हम आपको टेस्ट लगाएंगे और देख, और साथ ही इस टेस्ट में आपको क्या मिलेगा, इस टेस्ट में आपको सर्टिफिकेट मिलेगा और साथ ही साथ आपको पीडीएफ भी मिलेगा, क्योंकि आपको हमने फाइनल टेस्ट का अनाउंसमेंट कर दिया हूं। एक आपका एक सितंबर का टेस्ट होगा, दूसरा आपका दो सितंबर का आपका टेस्ट होगा। पहले तैयारी करते रहिए ताकि टेस्ट में एकदम विजेता बनना है। चलिए इसके बाद आपका टेस्ट लगेगा, देखेंगे रैंकिंग में कौन बच्चे एक नंबर दो नंबर रैंक में एकदम जो हमने आपको हिंदी का सेशन करवाया उसका ही टेस्ट लगाएंगे। कैसे लगाना है सभी बच्चे एकदम बने रहो। इनमें से पूछा जा रहा है क्या कौन आपका विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक है। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक जो होगा वह पूछा जाए कौन होगा। आपके पास चार ऑप्शन यहाँ पर दिया जा रहा है, अब आंसर दीजिए। तो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मात्रक होगा न्यूटन प्रति क्या होगा, कूलाम होता है, यानी एनसी इनवर्स हो जाएगा। ऑप्शन डी इसका बिल्कुल सही जवाब है। वीडियो पसंद आए तो लाइक सब्सक्राइब शेयर जरूर करना, और जैसा कि आपको पता है डेली आपको क्लास का टाइमिंग याद रखना, एक आपका सात बजे से क्लास होती है, एक आपका रात्रि नौ।